नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने चैनल jv devotional में। पिछले एपिसोड में हम देख रहे थे तर्क वितर्क शुरू हो चुका है। सूर्यदेव ने अपने जो टॉपिक्स हैं वो एकदम क्लियर रखे हुए हैं कि जो भी मानव जाति जन्म लेगी उसमें पॉजिटिव एनर्जी या पॉजिटिव सोच हमेशा होनी चाहिए, तभी वो आगे जो है संपन्न रहेगी।
लेकिन शनिदेव ने तर्क दिया है कि नहीं, मानव जाति या कोई भी नई जाति का जो निर्माण हो रहा है उसमें सकारात्मकता यानी देवों के और नकारात्मकता यानी असुरों के गुण दोनों विद्यमान होने चाहिए। अभी तक शनिदेव ने तर्क नहीं दिया है इसके पीछे कि क्या लॉजिक वो लगाते हैं इसके पीछे।
स्पष्टीकरण नहीं दे पा रहे हैं, और स्पष्टीकरण के लिए सबसे बड़ी चीज है टाइम बाउंडेशन निर्धारित हो रखा है,
हम्म मैं वो कर हाँ कि कुछ एक क्षण जो है जो भी है उनकी घड़ी, हाँ ऐसा करके कुछ <laughs> जब तक एक डिक्लेरेशन ना हो जाए, सरेंडर की कंडीशन नहीं होनी चाहिए।
या तो आप लगातार बोलते रहिए। अब देख रहे हैं हम कि वो ऊर्जा उनको अपनी ओर खींच रही है, पृथ्वी की ओर, पृथ्वी लोक की ओर खींच रही है।
जा रहे हैं
अब देखते हैं वो कैसे रुक पाती है।
तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं एपिसोड पार्ट वन।
इक्यावन
अपने कथन का स्पष्टीकरण दो शनि, अन्यथा तुम्हें सदैव के लिए पृथ्वी लोक पर निष्कासित कर दिया जाएगा।
कर्म हो या कामना, हर चयन के साथ उसका परिणाम भी जुड़ा होता है। तुम्हारे चयन से उपजने वाले उस परिणाम के लिए सज्ज हो शनि, सज्ज हो शनि, सज्ज हो शनि, सज्ज हो शनि।
देव और दानव दोनों ना संपूर्ण रूप से बुरे हैं और ना ही भले,
छोड़ दिया, बोलो। <laughs>
ऑटो ट्यून मैच,
क्योंकि यदि ऐसा होता तो त्रिदेव एक जाति का सदा के लिए विनाश कर देते।
हम्म बात तो सही है
सही है यार, क्या पॉइंट निकाला है।
अब या तो अस्तित्व में देव होते या फिर दानव।
या तो दानव।
दोनों का निर्माण क्यों रहता है?
परंतु आप देख सकते हैं देव ऋषि कि देव और दानव दोनों ही अस्तित्व में हैं। देव असुर संग्राम का कारण दोनों की शत्रुता नहीं बल्कि शक्ति का संतुलन बनाना है।
यदि एक ही पक्ष के पास सारी शक्ति रही तो शक्ति का दुरुपयोग होना निश्चित हो जाता है। इसलिए एक ही जाति के गुण मनुष्यों में नहीं होने चाहिए। इसलिए मुझे लगता है कि पृथ्वी एक ऐसा स्थान होना चाहिए जहां ना मनुष्यों में दैवीय शक्ति हो और ना ही असुरी माया।
ना आसुरी शक्ति। अच्छा, ना शक्ति हो ना माया,
मेरे मत में पृथ्वी पर जीवन भी कैलाश यात्रा की भांति होना चाहिए।
कठिन कठोर,
कैलाश यात्रा में व्यक्ति का साहस नहीं, उसका चयन महत्वपूर्ण होता है। अपने मन से दुर्गुणों का त्याग करना महत्वपूर्ण होता है। मनुष्य के लिए आवश्यक होना चाहिए कि वो चयन करे, चाहे देवगुण का
चाहे
या फिर
असुर गुण का।
असुर गुण,
असुर गुण। और अंत में निर्णायक होंगे उसके कर्म। एक पूरे दिन के सृजन के लिए केवल सूर्यदेव का प्रकाश आवश्यक नहीं, रात्रि की छाया भी चाहिए। रात्रि जब दिन से मिलती है तो पूर्ण होता है समय चक्र। एक संपूर्ण चक्र के लिए हर गुण, हर भाव का होना आवश्यक है।
उत्तम।
इसलिए मेरा मत है कि मनुष्य जाति पर देव या दानव किसी एक का अधिकार ना।
देवी संज्ञा शौक में चली गई।
देव ऋषि, अब अपना निर्णय सुनाइए।
मेरी चेतना कहती है कि शनि का तर्क उचित नहीं,
हम्म, या उससे भी ऊपर बोलेंगे।
बल्कि एकमात्र तर्क है।
अपितु दैविक है,
वाह
श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ।
वाह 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 वाह।
सुपर नहीं, सुपर से बहुत ऊपर।
वो क्या कहते हैं उसमें, कौन सा था? सुपर से ऊपर।
नहीं, असंभव, असंभव।
ताला लगाओ कोई, ताला लगाओ इनके मुंह पे।
इनका दौर दौरे शुरू हो गए।
शांत हो जाइए। देव सभा की गरिमा को बनाए रखे।
नहीं देवऋषि, ये शांति का नहीं, ये क्रांति का समय है।
ये सही है यार,
यदि पृथ्वी पर अधिकार इन इन दानवों के नाश से होगा तो लेकर रहेंगे हम।
अधिकार तो आज हम लेकर रहेंगे। इन
बहुत हो गई बातें, अब चलेंगे लाते हैं।
ये कहां से लाए भाई?
इस उपद्रव को रोक पाना मेरे वश में नहीं। हे महादेव, हे शिव शंभू, हे भोलेनाथ, कृपा करके मेरी सहायता कीजिए।
जहां आएंगे शिव शंभू वहां तो सबकी सिट्टी पिट्टी गायब हो जाएगी।
वही शांत करा सकते हैं इस माहौल को।
भाई सूर्यलोक में युद्ध चल रहा है, एक ही बार में ठंडे पड़ गए सब लगे।
सबको शौक दे दिए।
लगा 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 लगा। भुजंग तुंग मालिकं मड्ड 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 मन्निनाद मड्ड मरवयं चकार चंड तांडवं तनोतु नः शिवः शिवम्।
क्रोध में आ गए। न्याय सभा बैठा रखी है, फिर भी युद्ध चल रहा।
आज सूर्यलोक कृतार्थ हो गया।
त्रिदेवों में से दो देव तो पधार ही गए,
ब्रह्मदेव अपने कार्य में लगे होंगे सृष्टि का।
लेकिन बहुत बड़े सृजन के लिए हो रहा है ना, तो आवश्यक।
मैंने कहा था इस समस्या का समाधान शांतिपूर्वक होना चाहिए, इसीलिए इस सभा का आह्वान हुआ। परंतु तुम देवताओं और दानवों ने इस सभा को रणभूमि बना दिया। अब अंतिम निर्णय मैं लूंगा
ये बढ़िया हुआ।
और उस निर्णय के विरुद्ध एक शब्द नहीं उठेगा।
There should be a pin
क्षमा करें महादेव।
मुझे तुम्हारी क्षमा स्वीकार नहीं शुक्राचार्य, निराश हूं मैं तुमसे। देवराजेंद्र और शुक्राचार्य, आप दोनों में इतना सामर्थ्य भी नहीं कि अपने अपने पक्ष को सीमा में रख सको।
सही बात है, लीडर हैं,
महादेव, मानते स्थिति नियंत्रण से बाहर हुई, परंतु हमने अथक प्रयास किया।
मौन सूर्यदेव,
आज किसी को नहीं छोड़ेंगे।
अभी अभी आप ही ने तर्क दिया था ना कि मनुष्य में देवगुण होने चाहिए। ये हैं आपके देवगुण
<laughs> प्रैक्टिकल हो गया आज।
जिन्हें अपनी सभा में आमंत्रित किया, उन्हीं के साथ द्वंद्व के लिए प्रस्तुत हो गए। केवल एक था इस सभा जिसकी चेतना ने उसे अनियंत्रित नहीं होने दिया, शनि। मैं शनि के मत से सहमत हूं।
महादेव सहमत है तो परमिशन ग्रांटेड, हथकड़ी खुल गई।
ये आवश्यक भी था, क्योंकि वो आके नहीं कहते तो इंद्रदेव मानते भी नहीं।
हम्म
देव हो या दानव, मनुष्य किसी एक के नियंत्रण में नहीं रहेंगे। प्रत्येक मनुष्य अपनी स्वेच्छा से यह स्वयं निर्धारित करेगा कि वह किस गुण का चयन करता है, क्या कर्म करता है। उसी के अनुसार वो उन्नति या अवनति करेगा, ताकि भविष्य में देव और दानव दोनों के लिए उदाहरण बन सके।
उत्तम, अति उत्तम, धन्य है आप प्रभु, धन्य है। किंतु प्रभु, मेरे मन में एक उत्सुकता हो रही है कि मानव जाति का सृजन कौन करेगा, देव या दानव? महादेव, मैं
महादेव, मेरे मत में मनुष्य जाति का सृजन उन्हें ही करना चाहिए जो देवों और दानवों दोनों के आराध्य हैं और दोनों से ही विरक्त भी। मनुष्य जाति का सृजन आप स्वयं कीजिए।
वाह, इंद्रदेव कहने जाए तो मैं कर देता हूँ।
हाँ, वो है ना पंचभूत।
उचित कहा शनि।
मैं कपड़े अच्छे से धुल लेता हूँ।
इस अध्याय पर विराम मुझे ही लगाना होगा और एक नए अध्याय का प्रारंभ भी मुझे ही करना होगा।
इंद्रदेव भी लाइक, मैं बहुत अच्छे से जानता हूं, इनको बिल्कुल कुछ नहीं आता। <laughs> आप रुकिए मैं ही कर देता हूं।
हाँ
<laughs> यार हद है एकदम।
खैर बड़ी बचकानी हरकतें दिखा रखी है इंद्रदेव ने,
स्वयं महादेव उपस्थित हैं, उसके बाद भी
मैं सब कर लूंगा। खैर महादेव ने एक बहुत अच्छी बात कही कि व्यक्ति अपने कर्मों का चुनाव स्वयं करेगा। कर्म कैसे है, इसका ज्ञान हम लोगों ने महाभारत में भगवान वासुदेव श्री कृष्ण से लिया कि कर्म हमेशा ऐसे होने चाहिए जिससे किसी की हानि ना हो। कर्म के पांच सिद्धांत भी उन्होंने बताए थे बहुत अच्छे से। उसमें एक सबसे सर्वोपरि था, वो थी करुणा, कि आपकी किसी भी कर्म में करुणा का भाव अवश्य होना चाहिए, सेवा का भाव होना चाहिए, निस्वार्थ सेवा। मनुष्यों को ये जो खुली छूट मिली है कि वो कर्म अपने हिसाब से कर सकते हैं, उनके ऊपर किसी का बंधन नहीं है, लेकिन परिणाम भी उनको उसी कर्म के हिसाब से ही मिलेगा।
इसीलिए निर्माण किया गया है कि देखिए उनके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों थिंकिंग डाली गई है। हमने पिछले एपिसोड के अंत में भी यही कहा था कि सोच आपकी होनी चाहिए कि आप दानव प्रवृत्ति का इस्तेमाल करते हैं या फिर आप देवी प्रवृत्ति से रहेंगे।
आसुरी प्रवृत्ति से रहेंगे या दैवीय प्रवृत्ति।
और आज की जनरेशन में जो चल रहा है तो हम लोग थोड़ा थोड़ा यूज कर लेते हैं दोनों।
समय था जब खंड अलग अलग थे, अब क्या है ना कि हम वही हैं जो आपको किसी चौराहे पे कुछ अपशब्द बोलते हुए मिल सकते हैं, और हम वही हैं जो मंदिर में पूजा करते हुए भी मिल सकते हैं।
हम्म लेकिन आप तो
हम वही हैं जो किसी से हो सकता है पांच रुपए बचाने के लिए उससे मोल भाव करने में आधा घंटा बिता दें, हो सकता है उसको अपना घर तक बता दे कि फलाने के यहाँ के रहने वाले हैं, तुम आओ, तुम हमसे रुपया लोगे।
क्योंकि बच
और हो सकता है हम ही वो हैं जो दो हजार रुपए पांच हजार रुपए दान पेटी में बिना कुछ बोले डाल के चले आए।
तो हमारी सोच पर निर्भर करता है।
वो हम हैं।
और जिस प्रकार से देखा ये हमने कि उसके बाद कर्मों का दंड भी हमें मिलना है, तो कहीं ना कहीं मनुष्य अवतार में जो हमारा शरीर है, हमें ये हमेशा विचार आता रहता है कि हमारे कर्म किस प्रकार के हैं, आगे जाके स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा। तो ये इसी सिद्धांत पर निर्भर है
तो मृत्युपरांत एक और दुनिया है, इसकी गवाही हमारे पुराण देते हैं। कहते हैं कि हाँ, मृत्यु के उपरांत गरुड़ पुराण में स्पष्ट रूप से लिखा है कि आपके जैसे कर्म होंगे वैसे आपकी यात्रा होगी।
उसी प्रकार से।
तेरह दिन आपको धरती लोक में वास करना होगा, एक दिन के लिए आप जाएंगे आत्मा के रूप में, फिर पुनः वापस आएंगे, फिर तेरह दिन तक आप अपने परिवार में रहेंगे, जिसमें पिंडदान के साथ ही आपके शरीर का निर्माण होगा, दिव्य शरीर का निर्माण, जो कि किसी और या पंच आयाम में रहेगा। उस पंच आयाम में वो दिव्य शरीर आपकी यमदूत लेके जाएंगे और जिस हिसाब के आपके कर्म रहेंगे उस हिसाब से आपको प्रताड़ित या सुखमय यात्रा के साथ आपको यमलोक तक ले जाएंगे, जहां के बाद आपको स्वर्ग अथवा नर्क, इन दोनों की सुख भोगने का अवसर प्राप्त होगा। उसके बाद फिर से आप चयन कर सकते हैं कि आप धरती लोक पे आएंगे या नहीं, अपने कर्मों के हिसाब।
कर्म सिद्धांत डिपेंड करेंगे कि आप कहां का टिकट कटवाएंगे।
हाँ, तो फिलहाल बहुत हो गई बातें, इस एपिसोड को यहीं समाप्त करते हैं। शीघ्र ही लौटेंगे एक और नए एपिसोड के साथ।
तब तक के लिए राधे राधे।
राधे राधे।